Hello friends, welcome to my channel जय माता दी। इस वीडियो में आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ देव उठनी एकादशी की बहुत ही सरल पूजा विधि। देव उठनी एकादशी का व्रत कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को किया जाता है और यह साल की सबसे बड़ी एकादशी मानी जाती है। यदि कोई एकादशी का व्रत आरंभ करना चाहे तो देव उठनी एकादशी से एकादशी व्रत का आरंभ कर सकता है। देव उठनी एकादशी के दिन ही भगवान श्री हरि विष्णु अपने चार महीने की गहरी योग निंद्रा से जागते हैं और उस दिन से शादी विवाह जैसे मांगलिक कार्य शुरू हो जाते हैं। पूजा के लिए सबसे पहले हम जिस जगह पूजा करेंगे उस जगह को अच्छे से साफ कर लेंगे और चावल के आटे से यानी चावल के ऐपन से हम चौक मार लेंगे। किसी किसी के यहाँ यह चौक घेरू से मारा जाता है, हमारे यहाँ चावल के ऐपन से देव उठनी एकादशी का चौक मारा जाता है। तो हमने चौक मार लिया है। ये चौक आपको कैसे मारना है इसका भी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। लिंक आपको ऊपर आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब हम चौक के ऊपर कोई लकड़ी का पाटा रख देंगे। उसके ऊपर आप चाहें तो लाल या पीला कपड़ा बिछा सकते हैं। यदि आप कपड़ा बिछाना ना चाहें तो आप बिना कपड़े के भी यह पूजा कर सकते हैं। अब हम घी के ग्यारह दीपक लेंगे और इन सभी दीपक को हम पाटे पर लगा देंगे। ये दीपक आपके पास यदि कोरे हैं यानी नए दीपक हैं तो आप नए दीपक लेना, वरना आपने जो दीपावली पर दीपक जलाए हैं उन दीपक को धोकर साफ करके आप यह दीपक बना सकते हैं। तो मैंने कोरे दीपक लिए हैं और ग्यारह दीपक को मैंने पाटे पर लगा दिया है। अब हमने जो खिचड़ी ली है उस खिचड़ी को भी हम पाटे पर ग्यारह जगह रख देंगे, यानी ग्यारह जगह खिचड़ी की ढेरी बना देंगे। देव उठनी एकादशी की पूजा कुछ लोगों के यहाँ सुबह के टाइम की जाती है और कुछ लोगों के यहाँ यह पूजा प्रदोष काल में यानी शाम के समय यह पूजा की जाती है और परिवार के सभी सदस्य मिलकर यह पूजा करते हैं। देव उठनी एकादशी की पूजा मुख्य रूप से घर के जो मुखिया होते हैं यानी मुखिया पुरुष होते हैं वो करते हैं, बाकी के सभी सदस्य पूजा में बैठते हैं। अब हमने भोग के लिए जो प्रसाद लिया है वो भी हम पूजा में रख देंगे और पूजा की जो सामग्री हमने इकट्ठी की है वो सारी सामग्री हम पूजा के पास ही रख देंगे। जो हमारे घर के मुखिया हैं वो ये पूजा करेंगे। सबसे पहले हम दीपक जलाएंगे और पाटे पर जो हमने घी के ग्यारह दीपक लगाए हैं उन दीपक को भी हम प्रज्वलित कर लेंगे। फ्रेंड्स, देव उठनी एकादशी की पूजा सामग्री क्या है इसका भी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। लिंक आपको ऊपर आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप वह वीडियो देख सकते हैं। अब हम धूप बत्ती भी जला लेंगे और भगवान को धूप दीप दिखाएंगे। उसके बाद हम पूजा करना आरंभ करेंगे। सबसे पहले हम हवन करेंगे। हवन के लिए हमने गाय के गोबर के उपले को जला लिया है गैस पर। आप चाहें तो ये आम की समिधाओं पर भी हवन कर सकते हैं।
हवन कुंड में हम घी डालेंगे और अग्निदेव को प्रज्वलित करेंगे। सबसे पहले हम भगवान गणेश के नाम से आहुति देंगे। उसके बाद हम भगवान विष्णु के नाम से एक लौंग का जोड़ा, एक इलायची और एक बतासा अर्पित कर देंगे। इसके बाद हम भगवान विष्णु के नाम से 5 या 7 आहुति देंगे। इस दिन भगवान विष्णु को जगाया जाता है ताकि संसार में मांगलिक कार्य शुरू हो सकें, क्योंकि कोई भी मांगलिक कार्य भगवान विष्णु के बिना संपन्न नहीं होता है। भगवान विष्णु के किसी भी मंत्र के द्वारा आप हवन में आहुतियाँ दे सकते हैं। अब हमने जो भोग के लिए खील बतासे रखे हैं, थोड़े से खील बतासे हम पाटे के पास रख देंगे और थोड़े से खील बतासे का भोग हम हवन में अर्पित कर देंगे, क्योंकि हवन के द्वारा ही सभी देवी देवता हमारे भोग को ग्रहण करते हैं। अब हम हवन की आरती पहले भगवान को देंगे, उसके बाद हम स्वयं लेंगे और परिवार के सभी सदस्यों को हम ये आरती दे देंगे। और अब हम आरती करेंगे। यहाँ पर आप विष्णु भगवान की कोई भी आरती गा सकते हैं। जब हमारी आरती हो जाएगी तो हमारे यहाँ जो परिवार का मुखिया होता है वह परिवार के सभी सदस्यों को तिलक करता है, तो हम तिलक कर देंगे। अब परिवार के सभी सदस्य हाथ में खिचड़ी लाएंगे और पूजा के चारों ओर 5 या 7 परिक्रमा लगाएंगे और थोड़ी-थोड़ी खिचड़ी हम चौक पर गिराते जाएंगे। देव उठाते समय जब हम परिक्रमा लगाते हैं तब परिक्रमा लगाते हुए हमें एक गाना गाना होता है। उठो देव बैठो देव परमलियाँ चटकाओ देव, क्वारिन के ब्याह करो ब्याहन के कोने करो। उठो देव बैठो देव परमलियाँ चटकाओ देव, क्वारिन के ब्याह करो ब्याहन के कोने करो। जब हमारी 5 या 7 परिक्रमा पूरी हो जाती हैं तो हम अपनी अपनी जगह पर बैठ जाते हैं और भगवान के चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद लेते हैं। अब हमने पूजा में जो सामग्री रखी है, खील बतासे, खिचड़ी और ये सब्जियां, फल, गन्ना, इन सबको हम मिनस देंगे और देव उठनी एकादशी के अगले दिन यानी द्वादशी के दिन हम ये सभी चीज़ें किसी ब्राह्मण को दान कर देंगे। फ्रेंड्स, मेरे यहाँ देव उठनी एकादशी की पूजा इसी विधि से की जाती है जो विधि मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आप लोगों को देव उठनी एकादशी का मेरा ये छोटा सा सरल सा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आप मेरे चैनल Poonam Ki Aastha पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल सके। कमेंट्स बॉक्स में भगवान विष्णु की जय अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। विष्णु भगवान की जय।